हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं cbse board exam के बारे में और एक तरफ हमारा रहेगा bihar board exam के बारे में। आप, अगर आप cbse board के स्टूडेंट हो तो आप ये समझ पाएंगे कि bihar board वाले बच्चे कैसे एग्जाम देते हैं। अगर आप उनके पार्टनर हैं, उनके साथ पढ़ाई करते हैं cbse board वाले चाहे bihar board वाले एक साथ मिल के, तो आप दोनों में कितना डिफरेंस है इस चीज़ को आप समझ पाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट होगा। देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं bihar board के बारे में। देखो, bihar board का जो एग्जाम है वो जस्ट ही फरवरी में उनका भी चालू होने वाला है। और जो भी bihar board के जो भी स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो और मन से पढ़ाई करो, क्योंकि आपके पास अपॉर्चुनिटी होता है अपने फ्यूचर को और अच्छा बनाने का। क्योंकि bihar board अगर आप थोड़ा मेहनत करोगे तो आपके एग्जाम को, रिजल्ट को इतना बेहतर बना देता है कि आप उतना सोच भी नहीं सकते हो। हाँ, लोग बहुत सोसाइटी में ये चीज़ कहते हैं कि पेपर अच्छे से चेक नहीं होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चे, अ, ये चीज़ भूल जाते हैं कि वो लिख के भी उतना ही आते हैं। ठीक है, ये चीज़ मैं आपको सही में फैक्ट, फैक्ट बताता हूँ कि बहुत लोग शिकायत करते हैं कि मैं, अ, पेपर अच्छा चेक नहीं हुआ होगा bihar board का, इसलिए मेरा कम नंबर आया। लेकिन उनको अगर रियलिटी में अगर कहीं खड़ा करा के पूछोगे, कसम दिला के पूछोगे कि क्या तुमने सही से सही हैंड राइटिंग में सही चीज़ लिख के आया था, तो उनका जवाब होगा नहीं। अगर कोई, ए, विद्यार्थी अगर सही साफ साफ हैंडराइटिंग के साथ सही आंसर लिख के आएगा तो bihar board वाले नहीं काट सकते हैं। और बात मैं बताता हूँ bihar board के बारे में। पहला चीज़ कि इसका पेपर का जो लेवल होता है ये बहुत, अ, ईजीएस्ट और मीडियम और हार्ड के में फॉर्मेट किया जाता है, फॉर्मेटिंग किया जाता है। मतलब इजी क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, फिर हाँ मीडियम क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, और कुछ क्वेश्चन का परसेंटेज दस बारह परसेंट हार्ड क्वेश्चन रहते हैं जो किसी आ, सब स्टूडेंट के लिए वो नहीं रहता है। कुछ बच्चे जो, आ, वो बहुत तेज रहते हैं वो उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी ओवरऑल इनका जो पेपर होता है बहुत ईजी होता है। ओवरऑल जो bihar board के पेपर होते हैं बहुत ईजी होते हैं, क्योंकि इन, आ, इनके में ऑप्शन बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे क्वेश्चन पेपर में ऑप्शन बहुत ज़्यादा होते हैं। अब आपको ऑप्शन बताते हैं, जैसे कि एमसीक्यू क्वेश्चन हर पेपर में आता है, एमसीक्यू क्वेश्चन हर पेपर में आता है। अगर आपके पास चालीस नंबर का अगर एमसीक्यू क्वेश्चन आया है तो सोचो उसमें अस्सी क्वेश्चन दिए रहते हैं। अस्सी क्वेश्चन में से आपको चालीस क्वेश्चन सॉल्व करना रहता है एमसीक्यू का। अब कोई बच्चा अगर पूरा ये मैथ का, जैसे मेरे पास बुक है एनसीईआरटी, अगर मैं इस मैथ के बुक को अच्छा से पढ़ा हूँ, मैं cbse board के स्टूडेंट हूँ, आप bihar board के स्टूडेंट हो, अब इसमें से मैं आपको अस्सी को एमसीक्यू दूंगा और वो भी एमसीक्यू आपको बता दूं कि इतना हार्ड नहीं रहता है, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत भी मन से पढ़ाई किए हो तो आप अच्छे से उसको बना पाओगे। और आपके पास अस्सी क्वेश्चन रहते हैं, उसमें से बीस क्वेश्चन हार्ड ही हैं, लेकिन क्या सात क्वेश्चन में से आप चालीस क्वेश्चन को नहीं लगा सकते हो? आसानी से लगा सकते हो, ठीक है। एमसीक्यू आसानी से कर सकते हो। उसके बाद जो क्वेश्चन का जो लेवल होते हैं, जो रिटर्न जो क्वेश्चन होते हैं, जो लिखना पड़ता है आपको, वो भी इजी इजी क्वेश्चन रहते हैं। और बात करें उसका लैंग्वेज सब्जेक्ट जैसे हिंदी इंग्लिश का, तो हिंदी इंग्लिश आप यकीन नहीं करो कि हर बार समझो कि क्वेश्चन लिख ही रहता है। क्वेश्चन लिख कहने का मतलब क्या है कि जैसे हिंदी का क्वेश्चन के बारे में बताएं तो आप लिख के रख लो कि उसके हिंदी का जो लेखक का जो नाम होता है ना, वो हर बार मैचिंग में आता है। लेखक का नाम हर बार मैचिंग में आता है, दस नंबर का या पाँच नंबर का लेखक का नाम मैचिंग में हर बार हिंदी और इंग्लिश के बुक में जो लेखक का नाम फ्रंट पेज पर रहता है उससे मैचिंग आपके पेपर में देखने को मिलता है हर साल। अब सोचे कि ऐसे ही पंद्रह बीस पर नंबर आप ले लिए। इसके बाद क्या होता है, एमसीक्यू में बहुत सारे लेखक के रहते हैं क्वेश्चन, डायरेक्ट ये चैप्टर का लेखक कौन है, एमसीक्यू। अब सोचो कि लेखक का नाम ही याद कर लिया था, पंद्रह बीस नंबर ऐसे पा लोगे। उसके बाद क्या होता है कि जो हिंदी का जो निबंध होता है एकदम ईजी होता है, बहुत ईजी होता है, आप आसानी से कर सकते हो। इंग्लिश का जो निबंध लिखना रहता है, जो ऐसे लिखना रहता है, वो भी ईजी होता है। तो ऐसे करके बिहार बोर्ड थोड़ा सा ईजी होता है cbse board के तुलना में। अब हम लोग बात करते हैं cbseboard के बारे में। देखो cbseboard वाले बच्चों को क्वेश्चन का जो लेवल होता है ये हार्ड भी होता है और इजी भी होता है, ठीक है। इसका भी सेम फॉर्मेटिंग होता है, लेकिन बिहार बोर्ड के तुलना में इसका जो क्वेश्चन का जो लेवल होता है थोड़ा सा हार्ड होता है, ठीक है। और इस एक चीज़ और ये हार्ड इसको क्यों बनाता है cbseboard का, क्योंकि इसमें ऑप्शन ना के बराबर आता है। ऑप्शन ना ना के बराबर आने का मतलब यही है कि पहला चीज़ तो एमसीक्यू इसमें एकदम कम आता है, कम मतलब तीन चार पाँच क्वेश्चन एमसीक्यू आते हैं, वो भी एमसीक्यू अब इतना घुमा दिया है ना, इतना घुमा दिया है, स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं जो आप आसानी से नहीं कर सकते हो। समझ में आया? अगर आप बुक लेना चाहते हैं, सैंपल पर खरीदना चाहते हैं, तो एक बार इस बुक को भी ट्राई कर सकते हैं, जिसका नाम है एजुका जोन। आपको इजीली फ्लिपकार्ट, अमेजन कहीं पे भी इजीली ये अवेलेबल है। इस पे आपको एक प्रीवियस ईयर का 2023 का पूरा सैंपल पेपर इस पे मिल जाएगा, सैंपल पर नहीं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएगा, और इसके साथ पांच आपको सॉल्व सैंपल पेपर मिल जाएंगे और तीन या चार ऑन सॉल्व सैंपल पेपर इस पे अवेलेबल है। मतलब बहुत सारे प्रैक्टिस करने के लिए इस बुक के अंदर कंटेंट आपके लिए भरपूर मात्रा में दिया गया है, तो जरूर इस बुक को एक बार जाके देखें। अगर आपको समझ में आता है तो परचेज करें। इसमें आपको ऑल सब्जेक्ट का सैंपल पेपर मिल जाएगा, Hindi, English, math, science, class tenth के हो तो चाहे क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, दोनों का सैंपल पेपर इजिली अवेलेबल है। अमेजन पे, फ्लिपकार्ट पे, वहाँ पे एजुका जोन सर्च करोगे आसानी से आपको दिख जाएगा और बहुत अच्छी बुक है, आप लोग जरूर एक बार इसको ट्राई कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं आगे। तो ये है हमारा cbseboard की कहानी। अब जो भी क्वेश्चन का जो लेवल होता है उसमें ऑप्शन नहीं होते हैं, क्वेश्चन हार्ड होता है, मीडियम क्वेश्चन होता है, मीडियम हार्ड इजी भी होता है, लेकिन फिर भी ऑप्शन नहीं रहता है। जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री आप सॉल्व करो, उसमें मुश्किल से दो ऑप्शन है और करके, वो भी सभी क्वेश्चन में नहीं रहता है, किसी किसी में रहता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बिहार बोर्ड की तुलना में cbseboard हार्ड होता है और बच्चे को पढ़ना पड़ता है तभी cbseboard का बच्चा अच्छा कर पाता है। बिहार बोर्ड का बच्चा को मैं ये भी देखा हूँ कि लास्ट के एक महीना पढ़ के आप बहुत अच्छा कर सकते हो। तो यही सब चीज़ कारण है। फिर भी क्या है कि जब दोनों बच्चे एग्जाम दे के आएंगे ना, तो इसका अगर cbseboard वाले बच्चे का अगर सेवेंटी परसेंट आएगा ना और बिहार बोर्ड वाले बच्चे का अगर सिक्सटी परसेंट है, तो बच्चे क्या कहेंगे, बिहार बोर्ड वाले को पूछेंगे फर्स्ट डिवीजन है कि सेकंड डिवीजन, ठीक है। तो अगर फर्स्ट डिवीजन है, सिक्सटी के अबव है, तो मतलब ये बच्चा ठीक है फर्स्ट डिवीजन है, खुश है। लेकिन अगर ये सेवेंटी परसेंट लाया ना cbseboard वाला बच्चा, तो फिर भी इसको ताना सुनना है कि सत्तर परसेंट है सीबीएसई बोर्ड में, सत्तर परसेंट कोई परसेंटेज है, नाइन्टी के अबव आना चाहिए, यही हमारी सोसाइटी बोलता है। और अभी और देखो पहले बोलता था, आज से तीन चार साल पहले ये बात बोलता ना तो शायद अच्छा लगता, लेकिन आज हर स्टूडेंट मेरे से रिलेट कर पाता होगा कि ये चीज़ आपको अच्छा नहीं लगता होगा सीबीएसई बोर्ड के बच्चों को, क्योंकि पहले जो सीजीपीए में आंसर होता था, आपका रिजल्ट आता था, और वहाँ पे क्या होता सेवेंटी परसेंट आपको स्कूल दे देता था, तीस परसेंट बोर्ड से लाना रहता था। अब वहाँ पे सत्तर परसेंट में आपको कहूँगा कैसे भी करके आपको स्कूल पैंसठ से अबव दे देता था, सिक्सटी से अबव परसेंट दे देता था। बोर्ड में अगर पंद्रह परसेंट भी लाते थे पचहत्तर के अबव जाता था, बीस लाते थे अस्सी पार होता था, अगर तीस में तीस लाते थे तो आपका नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट पार हो जाता था। तो ये कुछ चार चार पाँच साल पहले की बात है, आज ऐसा कुछ नहीं है। आज भी बीस परसेंट हमें स्कूल स्कूल के तरफ से मिलता है, अस्सी परसेंट बोर्ड से लाना पड़ता है, ठीक है। तो आप भी इस चीज़ को समझ लें जो इस वीडियो को देख रहे हैं, और कोशिश करें कि ऐसा इन बच्चों को ना देखा जाए। भाई ये भी इंसान है, सीबीएसई बोर्ड वाले बहुत मेहनत करते हैं तभी इनका सेवेंटी परसेंट आता है। जो सेवेंटी परसेंट वाले बच्चे होते हैं ऐसे हवा में नहीं लाते हैं, एक नंबर भी अंदर छप्पा छुपी नहीं होता है, ठीक है। ये चीज़ को भी क्लियर आप कर लें जो लोग बहुत ज़्यादा हवाबाजी करते हैं सीबीएसई बोर्ड के बारे में। और बिहार बोर्ड वाले इस चीज़ को सुन के हो सकता है थोड़ा मेरे पे ये करें कि भैया बहुत ज़्यादा आप सीबीएसई सीबीएसई कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है भाई। अगर यकीन के साथ आप दिल पे हाथ दे धा के कहो कि अगर आपको मैं कहूँ बिहार बोर्ड का तैयारी करो, आपको कहूँ कि सीबीएसई का पेपर दे दो, तो आप क्या दे पाओगे? कि आप सेवेंटी परसेंट ला सकोगे? आपको आदत है एमसीक्यू सॉल्व करने का, अस्सी एमसीक्यू में से सत्तर चालीस मान के चलो कि आपको लिखना रहता है, एमसीक्यू करना रहता है, और एक तरफ बच्चा पूरा हाथ से लिख के आता है जिसमें एमसीक्यू ना के बराबर आता है। इस चीज़ को समझो भाई, और उम्मीद करते हैं कि दोनों बच्चे सीबीएसई बिहार बोर्ड एक तरफ जब रिजल्ट आने के बाद अगर कहीं भी लेने जाएंगे तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी सीबीएसई बोर्ड वाले बच्चे बहुत आगे रहते हैं। जैसे पढ़ने के बात करें चाहे और भी कोई नॉलेज का बात करें, सीबीएसई बोर्ड वाले बच्चे के पास थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, लेकिन बिहार बोर्ड वाले बच्चे भी कहीं से कम नहीं है। अगर बिहार बोर्ड वाले बच्चे एक ऐसे मिल जाए ना एक दो, तो सीबीएसई बोर्ड का जो टॉपर होगा ना उसके सामने बैठ के खड़ा होकर बात कर लेंगे, लेकिन वो उनका संख्या कम होता है, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको इससे कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिला होगा। तो जय हिंद, टेक केयर।